नमस्कार, welcome to Bihar civils. मेरा नाम है Alok Singh. तो देखिए, 68th BPSC का फॉर्म ऑलरेडी फिलअप होना शुरू हो चुका है। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर से इसका स्टार्ट डेट था। तो अब बात यह आ जाती है कि ऑनलाइन फॉर्म फिल करना वैसे तो इजी है, बट उन लोगों के लिए थोड़ा सा हार्ड हो जाता है जिन्होंने पहली बार ये BPSC का फॉर्म फिल कर रहे हैं, या फिर ऐसा भी हो जाता है कि जो पहले भी ऑनलाइन फॉर्म भरा है उन्होंने, लेकिन फिर भी वो गलती उनसे हो जाती है कुछ चीज़ों में। तो वो सब चीज़ों पे हम आज इस बात करेंगे और बिल्कुल डिटेल में आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता दूंगा कि आप कैसे यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं बिना किसी गलती के, ठीक है। और, और जिन्होंने कभी भी फॉर्म फिल नहीं किया है वो भी इस प्रोसेस से बहुत ही इजी वे में सीख सकते हैं कि कैसे फॉर्म फिल कर सकते हैं हम BPSC का, ठीक है। आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप से भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप अपने फ़ोन के इस यूज़ से भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। जो आपका फ़ोन है उसको डेस्कटॉप मोड में आपको लगाना है और आप ये सारी जो प्रोसेस मैं बताऊंगा वो सब वहाँ पे कर सकते हो। तो देखिए, सबसे पहली बात कि कोई भी एग्ज़ाम के फॉर्म फिल करने से पहले उसका जो नोटिफिकेशन निकाला जाता है उसको बढ़िया से पढ़ लेनी चाहिए, ठीक है। हालांकि हमने एक पार्ट इस, इसमें बता दिया था, नेगेटिव मार्किंग वाला सिस्टम हमने आपको बता दिया था, फिर भी इसमें आपको काफ़ी बढ़िया से देख लेना है। कुछ जो भी कोड वगैरह है सब कुछ आपको, क्या उम्र सीमा होनी चाहिए, क्या आपको रिलैक्सेशन की ज़रूरत है, अगर आपको रिलैक्सेशन की ज़रूरत है तो उसके लिए आपको सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ों की आपके पास ज़रूरत होनी चाहिए। फिर आप यहाँ पे फ़ी दे, देख सकते हो, या तो सिक्स हंड्रेड और डेढ़ सौ, ठीक है। सामान्य यानी कि जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनको छः सौ रुपया लगेगा, बाकी बाकी लोगों को डेढ़ सौ रुपया लगेगा। और यहाँ देखिए, ये फॉर्म फिल करने का डेट स्टार्ट हो रहा है पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस से और ये लास्ट होगा ट्वेंटी दिसंबर दो हज़ार बाईस को, ठीक है। तो मैं आपको यही एडवाइस करूंगा कि आप जल्दी से जल्दी इस फॉर्म को फिल कर लीजिएगा, अब लास्ट डेट के इंतज़ार में मत रहिएगा, ठीक है। इसलिए मैं ये video पूरा का पूरा आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप पूरा video बढ़िया से देखिए, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताते चलता हूँ। तो अब आपने नोटिफिकेशन पढ़ लिया, ठीक है। अगर नहीं पढ़ा है तो मैंने TELEGRAM पे शेयर कर दिया है ऑलरेडी नोटिफिकेशन, तो वहाँ से आप देख लीजिए।
और वहाँ से भी अगर आप नहीं देखेंगे, आप अगर ऑफिशियल वेबसाइट से डायरेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कर सकते हो। तो BPSC का दो ऑफिशियल साइट है, ठीक है, दो तरह के लिंक आपको मिलेंगे। एक है online B P S C dot Bihar dot gov in, ठीक है, ये जो साइट है इसी पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया जाता है। तो इसका लिंक हमने दे दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। फिर एक है B P S C Bihar B I H dot N I C dot in, इस पर हम लोग रिजल्ट वगैरह यहीं पे चेक करते हैं, ठीक है। तो फॉर्म फिल करने के लिए आपको ये वाला साइट यूज़ करना है। अब उस साइट को आपने जैसे ही क्लिक किया, उस लिंक को, आप कुछ इस तरह के इंटरफेस देखेंगे, इस तरह का आपका इंटरफेस खुलेगा। और इसको आप जैसे ही स्क्रॉल अप करोगे तो ये आएगा आपके पास एक ये वाला इंटरफेस जो कि इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो यहाँ पे जि, जिस जिस भी एग्ज़ाम का फॉर्म फिलअप हो रहा है अभी के टाइम में, उसका यहाँ पे दिया गया है। ये एक एग्ज़ाम दिया गया है, उसके बाद 68th BPSC का यहाँ पे दिया गया है सेकंड में, ठीक है। और ये सिक्सटी सेवन का मेंस का भी फॉर्म फिलअप हो रहा है तो वो यहाँ पे दिया गया है। तो हमें 68th BPSC का फॉर्म फिल करना है। आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये आपका यहाँ पे नोटिफिकेशन दिया गया है, ये वाला जो पीडीएफ है इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं दबाकर, ठीक है। और आपको नोटिफिकेशन आपके पास ऑलरेडी है तो आपको अब डायरेक्ट अब अप्लाई करना है, यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन है, यहाँ पे क्लिक करिए। अब आप अप्लाई ऑनलाइन जैसे ही क्लिक करते हो आपके पास एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है और कुछ इस तरह का आपको दिखेगा रजिस्ट्रेशन फॉर्म पूरा, ये आप देख देख सकते हो। अब इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आपको पूरा अपना डिटेल्स भरना है बहुत ही अच्छे से और सूझबूझ के, ये नहीं कि कुछ भी गलती कर दिए। बहुत लोगों को ये देखा है कि फादर्स के नेम में मदर्स का ना, नाम डाल देते हैं, मदर्स के नेम में फादर्स का नाम डाल देते हैं। ये कैसे हो जाता है लोगों से गलती, मुझे भी नहीं समझ में आती। तो ऐसे छोटी मोटी भी गलतियां मत करें और बाकी जो भी आधार नंबर वगैरह है, डिटेल्स वगैरह पूरा डाल। तो ये पूरा फॉर्म फिल करते करते आप जैसे ही नीचे नीचे स्क्रॉल करते जाओगे, स्क्रॉल डाउन में, तो यहाँ पे आपको मिलेगा पूरा एड्रेस वगैरह सब कुछ आप डाल देना। तो ये पूरा फॉर्म जब फिल होगा तो नीचे आपको मिलेगा ईमेल आईडी का ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, और यहाँ पे ये गेट ईमेल कोड, इसको क्लिक करिए। उसके बाद इसको क्लिक करिए और उसके बाद आपके फ़ोन में मैसेज आएगा, ठीक है, जो मोबाइल नंबर जो आपने डाला है और एक कोड आएगा, वो कोड यहाँ पे आप डालिए, ओटीपी कोड। और जो ईमेल आईडी आपने दिया है उस ईमेल आईडी में कोड आएगा, उसको यहाँ पे डालिए। उसके बाद कैप्चा यहाँ पे यूज़ करिए। यहाँ जो जो भी लिखा हुआ, जिस तरह से लिखा हुआ, बी कैपिटल में स्मॉल बी, फिर कैपिटल बी, कैपिटल एफ, तो इस तरह जैसे जैसे लिखा हुआ है बस उसको यहाँ पे बस आपको पुट कर देना है, ठीक है।
अब ये सारा कुछ पुट करने के बाद आपके पास ये आएगा submit registration form. Submit registration form आप जैसे ही करोगे आपके पास अब एक दूसरा इंटरफेस खुल कर आएगा और जिसमें आपसे पूछेगा कि पेमेंट करने के लिए। तो सेकंड जो स्टेप है उसमें आपको करना है पेमेंट। तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आपको छः सौ रुपया करना पड़ेगा पे, ठीक है, ऑनलाइन ही पे करना होगा। और डेढ़ सौ रुपया अगर आप S C, S T, O B C या फिर आप डिजेबल्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो। तो आपने जैसे ही ये सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म किया था उसी वक्त आपके ईमेल आईडी में आपके पास पूरा registration number, user name, password, ये सारा कुछ आपको मिल गया था, ठीक है। तो दोबारा आप उसको मतलब फिर से लॉग लॉग इन करके और आप यहाँ पे ये पे कर सकते थे, या फिर आपने ऑलरेडी लॉगिन लॉगिन में ही पे कर दिया, वहाँ पे पे पेमेंट का भी ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको लॉग आउट हो जाना है, ठीक है। लॉग आउट का ऑप्शन यहाँ यहाँ वाले पोर्शन पे आपको राइट साइड में लॉग आउट का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो उसको आप लॉग आउट कर दीजिए। उसके बाद आपको कुछ चीज़ें रखनी है एक साथ। अब आपने जब पेमेंट कर दिया है उसके बाद दोबारा जब आपको ओपन करना है, यानी कि बाकी के फॉर्म फिल करने के लिए, ठीक है, एक लास्ट स्टेप आपका फिर बचा हुआ पेमेंट करने के बाद भी, तो उस पेमेंट करने से पहले आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, क्योंकि ये अब पूरा ये फिल करने का आपको एक वक्त दे रहा है। पहले तो कोई वक्त नहीं था, लेकिन आपको ट्वेंटी मिनट में, बीस मिनट में ही ये पूरा फिल करना है। तो इसके तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना फ़ोटो पासपोर्ट साइज़, आपका इंग्लिश में सिग्नेचर और हिंदी में सिग्नेचर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये सब आप लिख लीजिए। और उसके बाद उसका साइज़ जो आपका फ़ोटो हो वो 25 के बी से ज़्यादा ना हो, 25 के बी से कम रखिए, ठीक है। और जो सिग्नेचर है दोनों वो 15 के बी होना चाहिए, यानी ये भी 15 के बी से कम रखिएगा, ठीक है। और ये कंप्रेस बहुत ही ईजिली आप कर सकते हैं। अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो आप पेंट का यूज़ कर सकते हो, उस पर बहुत ही ईजी होगा। और अगर आप फ़ोन वगैरह यूज़ कर रहे हो तो काफ़ी सारे एप्लीकेशन आते हैं जिसमें वो साइज़ वगैरह सेटअप करने का आ जाता है, ठीक है। तो बहुत ही ईजिली आप वो भी कर सकते हैं। तो आपने अभी ये वाला आपका प्रोसेस अभी आपके पास नहीं आया है, ठीक है। ये सब करने से पहले मैं बता दे रहा हूँ आपके पास कि आपने फ़ोटो और इंग्लिश इंग्लिश और हिंदी दोनों में सिग्नेचर सब कुछ आपने अरेंज कर लिया। उसके बाद दो चीज़ और अरेंज करिए, मैट्रिक का सर्टिफिकेट और ग्रेजुएशन का। मैट्रिक में आपके कितने मार्क्स आए हैं वो सब कैलकुलेट करके रखिए, ठीक है। परसेंटेज कितने आए हैं वो कैलकुलेट करके रखिए। अगर सीजीपीए है तो सीजीपीए कितना आया है वो आप रखिए। ग्रेजुएशन में आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट थे, मैट्रिक में कौन-कौन से सब्जेक्ट थे, ग्रेजुएशन में आ, ये सब कौन-कौन किस इंस्टीट्यूट में वगैरह, ये सब सर्टिफिकेट रखिए और कैलकुलेट करके रखिए कि कितने मार्क्स आए हैं, कितने परसेंटेज हैं और फुल मार्क्स क्या था। ये पूरा करके पहले ही रखिए इस प्रोसेस को ओपन होने से पहले। तो जितना चीज़ था वो सब आपने अब कर दिया। अब आपके ईमेल आईडी में जो रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड वगैरह सब कुछ गया है, अब उससे फिर से आपको लॉगिन करना है। इसी लिंक पे जाना है और लॉगिन हो जाएगा आप। और इस तरह का ये जो लॉगिन पेज खुलेगा, इसमें आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है और फिर यहाँ पे आप ये इसका डाल सकते हैं, ठीक है, कैप्चा। अब जैसे ही आपने लॉगिन किया, आपके कुछ डिटेल्स आपको दिखेंगे स्क्रीन पे और उसके साथ नीचे आपको दिखेगा कि पीटी का फॉर्म फिल किया है करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें तो वो रेड कलर का होगा, उसको आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका वो स्टार्टिंग का पेज ओपन हो जाएगा जिसको आपने सबमिट किया, रजिस्ट्रेशन किया था, फिलअप किया था शुरू से पेमेंट करने के पहले, वो ओपन होगा। तो उसको स्क्रॉल करके नीचे जाइएगा, नीचे स्क्रॉल करके जाइएगा, आपको नेक्स्ट मिलेगा। नेक्स्ट जैसे ही क्लिक करिएगा आपको ये वाला इंटरफेस मिलेगा और ये ट्वेंटी मिनट का टाइम यहाँ पे दिखाते दिखाएगा और धीरे धीरे ये टाइम कम होता जाएगा। फिर आपने सब कुछ अरेंज करके रखा है, यहाँ पे फिल कीजिए और बाकी जो भी यहाँ पे दिए गए हैं सबको अपने सही तरीके से फिल कर। फिर आपसे पूछेगा कि पिछले तीन सालों में छः महीने परमानेंटली आप कहाँ पे रहे हैं, तो ये पूछेगा। तो आप जो भी हो अपना थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ चीज़ें भी यहाँ पे डाल दीजिए जहाँ जहाँ आप रहे हैं पिछले छः महीने में। और एक चीज़ ये कैसे मालूम चलेगा कि कौन सा फिल करना है कौन सा नहीं, तो जिसमें स्टार मार्किंग होगा वो कंपलसरी रहेगा आपके लिए कि वो फिल करना ही है। तो यहाँ पे भी पूछ रहा है कि कौन सा नेगेटिव मार्किंग होना चाहिए पेपर में, जो हमने आपको नोटिफिकेशन में डिस्कस किया था, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो थर्ड वाला होना चाहिए, बाकी आप देख लीजिएगा फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन कौन सा आप लगाएंगे। फिर बॉडी मार्क्स वगैरह और यहाँ पे आप दे सकते हैं डिटेल्स वगैरह आपका यहाँ पे आ जाएगा। ये वही है, आपको अगर नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे ये नेगेटिव मार्किंग वाला कौन, इस तीनों में से कौन सा ऑप्शन आप सेलेक्ट करिएगा वो भी आपको इस बार फॉर्म में फिल करना है, फॉर्म के साथ ही दे दिया गया। फिर अपना फ़ोटो अपलोड कीजिए, English signature, Hindi signature upload करिए और उसके बाद यहाँ पे आपको प्रीव्यू का ऑप्शन देगा। यहाँ पे जैसे प्रीव्यू यहाँ पे क्लिक करिएगा, आप देख लीजिएगा कि क्या क्या आपको गलत हुआ है, सही या फिर सारा सही है। अगर सही है तो फिर यहाँ पे आप करेंगे सबमिट एप्लीकेशन, तो ये हो जाएगा आपका फाइनल सबमिशन। और बाकी तो आपके पास शुरू में ही रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और यूज़र आईडी वगैरह आपके पास चला गया है ईमेल आईडी में, ठीक है।
तो जितना भी इंफॉर्मेशन आपको वहाँ पे फिल करना है वो सब बहुत ही बढ़िया से ध्यान से भरना है, कुछ भी गलती आपको करना नहीं है। बहुत लोग बहुत सी छोटी छोटी गलतियाँ करेंगे, आप देखो देखोगे ना बहुत से लोगों का ये मैसेज आएगा, कमेंट आएगा कि मेरी ये गलती होगी, कैसे करें, ये कैसे करें, ठीक है। तो उसके लिए भी एक है कि लास्ट में अगर कोई गलती हो गई है तो 20 तारीख लास्ट डेट है, तो 20 तारीख से पहले आप उसको सुधार सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। वो भी ज़्यादा ज़्यादा बार नहीं, तीन चार बार ही आप उसको एडिट कर सकते हैं, तीन चार बार से ज़्यादा आप एडिट नहीं कर सकते। तो जैसे ही आप लॉगिन करिएगा उसके राइट साइड में ही आपको दिखेगा कि अगर आपको एडिट करना है तो आ, वो आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो आप एडिट भी कर सकते हैं अगर आपकी आपको वो गलती हो जाती है। और एक हमने पूरा एक बढ़िया से पूरा प्रोसेस हमने बता दिया है स्टेप बाय स्टेप। अगर इसमें और भी कुछ चीज़ें आपको प्रॉब्लम आ रही है, देखिए बहुत सारे सर्टिफ किसी का जो अगर एज रिलैक्सेशन का भी होता है तो सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा, सर्टिफिकेट का आपके पास वो होनी चाहिए, ठीक है। बा, बाकी और भी सर्टिफिकेट रिजर्वेशन रिजर्वेशन उन्हीं को मिलेगा जो कि बिहार के हैं, परमानेंट निवासी हैं वही। अगर आप बिहार से बाहर रह रहे हो, बिहार के हो लेकिन बिहार से बाहर रह रहे हो, फिर भी आपको कुछ सर्टिफिकेट वगैरह वहाँ पे सबमिट करने होते हैं, ठीक है। तो बाकी जो भी चीज़ें आपको प्रॉब्लम आती है आप कमेंट में लिख सकते हो, मैं मैं कमेंट में ही आपको रिप्लाई कर दूंगा, या फिर अगर कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुआ कि बाकी लोगों को भी जानना चाहिए तो मैं उस पर एक अपडेटेड वीडियो भी बना दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद है आपको इससे फॉर्म फिल करने में आसानी होगी। तो मिलते हैं हम Bihar Civils के दूसरे video में। Thank you for watching. जय हिंद।